राजस्थान की गहलोत सरकार ने अपने एक मंत्री को इसलिए बर्खास्त कर दिया क्योंकि उन्होंने महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराध पर अपनी ही सरकार की आलोचना की है। इस पर हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने कहा कि कांग्रेस हर समय ये भाषण देती है कि प्रजातंत्र खत्म हो गया है। असल में कांग्रेस में ही प्रजातंत्र खत्म हुआ है, क्योंकि राजस्थान सरकार ने अपने ही मंत्री को सच बोलने की सजा दे दी है।
कांग्रेस प्रजातंत्र की रोज दुहाई देती है। इनके नेता जगह जगह खड़े होकर भाषण देते हैं कि लोकतंत्र खत्म हो गया। वास्तव में कांग्रेस के अंदर लोकतंत्र खत्म हो गया। अपने ही मंत्री को सच बोलने की उन्होंने सजा दे दी, उनको सबको मैसेज दे दिया कि भी सच मत बोलो, जो हो रहा है होने दो, चुप रहो।
मणिपुर मामले पर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जुबानी वार करते हुए कहा कि मोदी जी ने इस मामले पर 77 दिनों तक कुछ नहीं बोला। बाद में भी उनकी बात में राजनीति का मिश्रण नजर आया। इस पर विज ने कहा कि प्रियंका गांधी देश में हो रही घटनाओं से अनभिज्ञ रहती हैं, क्योंकि वे बड़े घर के लोग हैं। उन्हें क्या पता देश में क्या हो रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी अमित शाह को वहां भेजा था। उन्होंने प्रियंका को बच्चा बताते हुए कहा कि ये कल के बच्चे हैं।
प्रियंका गांधी देश में हो रही घटनाओं से अनभिज्ञ रहती है, बड़े घर के लोग हैं, उनको क्या पता देश में क्या हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अमित शाह जी को वहाँ पर खुद भेजा और वहाँ वो जाके दो तीन रहकर उन्होंने स्थिति को नियंत्रण करने की कोशिश की और उसका अवलोकन किया और उसको ठीक करने का प्रयास किया। अब ये कल के बच्चे हैं और ये ऐसे बयान देते हैं, इनको जानकारी तो पूरी होनी चाहिए। विपक्ष कहाँ था? आज तुम शोर मचा रहे हो, तुम भी तो अस्सी दिन कहाँ थे? तुम क्यों नहीं बोले अस्सी दिन में? अपनी भी बात बताओ ना। और तुम्हारे अपने प्रदेशों में क्या हो रहा है? राजस्थान में क्या हो रहा है? आप बताओ, आप अपने मंत्री को एक सच बोलने के लिए कि यहाँ महिलाएँ सुरक्षित नहीं हैं, आप बर्खास्त करके अपना इतिश्री कर लेते हो। आपके वेस्ट बंगाल में क्या हो रहा? ममता बनर्जी बहुत बयान दे रही हैं कि मणिपुर में हो गया हो गया मणिपुर में, शर्मनाक है देश जो कुछ हुआ। लेकिन तुम अपना देश तो संभालो, अपना प्रदेश तो संभालो। तुम बिहार में क्या हो रहा? नीतीश बाबू गठबंधन बनाने चले थे, भाई अपने प्रदेश में तुम्हारे में क्या हो रहा है, वहां भी नंगा करके घुमाया जा रहा है। तो मुख्य प्रधानमंत्री जी ने सभी प्रदेशों के मुख्यमंत्री जी को बिना किसी प्रदेश का नाम लिए, बिना किसी पार्टी का नाम लिए, उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था को सब प्रदेश दुरुस्त करें, ठीक करें।
कैथल में मिहिर भोज की मूर्ति को लेकर भाजपा के कार्यकर्ताओं ने सामूहिक इस्तीफा दिया है। इस पर विज ने कहा, ये मामला उनके संज्ञान में नहीं है।
तो नौ पार्षदों के साथ बीस से ज़्यादा कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दिया बीजेपी के और राजपूत समाज से हैं वो।
अरे मेरी जानकारी में नहीं।